नमस्कार आप देख रहें DRV News मैं हूँ आपके साथ वंदिना सेंग रामनगरी अयोध्या इन दिनों राजनेतिक अखाड़ा बनी हुई है खास कर महराष्ट्र की राजनीती में राजनेताओं का आपसी रंजिश के कारण ये पावननगरी चर्चा का विशय बनी हुई है राज ठाकरे के अयोध्या जाने के एलान के बाद अब आदेत्य ठाकरे ने भी अयोध्या जाने का एलान कर दिया है इननों की आपसी रंजिश के कारण अयोध्या में एक तरह का पोस्टर वार्ट छिड़ा हुआ है हाला कि प्रशाशन ने सिफसेना और मंसे के होडिंग्स को सड़कों पे से हटा दिया है शिफसेना की होडिंग्स में मंसे प्रमुक राज ठाक्रे के अयोध्या आगमन को लेकर कटाक्ष किया गया था स्वर्गे बाला सहब ठाकरे महाराश्ट्र के सियम उधग ठाकरे और उनके पुत्र आदित्य ठाकरे की फोटो लगी होडिंग्स में लिखा था कि असली आ रहे हैं नकली से साफधार बता दें की बीते दिनों मनसे की तरफ से भी यह होडिंग्स लगाई गई थी जिस पर लिखा था राज तिलक की करो तयारी आ रहे हैं भगवाधारी अब डोनों ही पार्टियों की होडिंग्स को जिला प्रशाशन ने चंद घंटों के अंदर ही हटवा दिया है शिवसेना ने कल पोस्टर लगाये थे इन पोस्टर में लिखा है असली हिंदू की हुंकार सुनने के लिए रैली में आना ही चाहिए शिवसेना ने राज ठाकरे की पार्टी का नाम लिए बिना उन पर हमला बोलते हुए कहा कि असली आ रहे हैं नकली से आप सावधान हो जाईए आपको बता दें कि MNS प्रमुक राज ठाकरे ने मस्जिदों से लाउट स्पीकर हटाने के मुद्दे पर आंदोलन खडा किया है उनके निशाने पर सिर्फेना पार्टी और उधव ठाकरे हैं भगवे रंग की शॉल ओड़कर राज ठाकरे खुद को हिंदुत्व का नया पोस्टर बॉय बता रहे हैं साथ ही उनकी पार्टी उन्हें हिंदू जननायक के तौर पर प्रस्तुत कर रही है बता दे 14 मई को होने वाली उधव ठाकरे की रैली में राज ठाकरे और बीजेपी दोनों निशाने पर होंगे राजनीती जोना सो करवादे ठाकरे परिवार के लोग अयुध्या मुद्धे पर आमने सामने आ गए हैं देखना बहुत दिल्चस्प होगा कि आने वाले समय में राजनीती किस तरह करवट लेती है नई अपडेट्स के साथ हम फिर आपके सामने हाजिर होंगे चलते चलते चैनल को लाइक करना, शेर करना, कमेंट करना और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले फिलाल मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजे इजाज़त जय हिंद